दोस्तों, बात अगर मोबाइल से पेमेंट करने की हो तो सबसे पहले आपके दिमाग में कौन सा ऐप आता है? हाँ, फटाफट कमेंट कमेंट करो, बताओ मुझे कि सबसे पहले कौन सा ऐसा ऐप है जो आपके दिमाग में आता है। वैसे मोस्टली लोग जो हैं वो गूगल पे ही कमेंट करेंगे, क्योंकि गूगल पे थोड़ा सा आसान है और इसे पेमेंट करने में आपको थोड़ा आनंद भी मिलता है। पहले इसमें बोनस वगैरह मिलते थे, काफ़ी पैसे वापस आते थे, लेकिन अब ऐसा कुछ नहीं है। अब कुछ ऐसे टिकट्स और कुछ ऐसे कैशबैक आपको मिलते हैं जो आपके किसी काम के नहीं होते हैं। खैर, धीरे धीरे यूज़र बढ़ रहे हैं तो कंपनियां जो हैं वो आपको जो लालच पहले देती थी कैशबैक का, वो देना इन्होंने बंद कर दिया है। लेकिन इसी बीच एक खबर ये भी आ रही है कि गूगल पे तो पहले से मौजूद था और ये एक यूपीआई पेमेंट सिस्टम है, यानी कि आपका जो अकाउंट होता है वो आपके बैंक से लिंक होता है और डायरेक्टली आप अपने बैंक अकाउंट के थ्रू इसमें पेमेंट भेज सकते हैं और पेमेंट ले सकते हैं, ठीक है। और बेसिकली बस आप अपना मोबाइल नंबर बताते हैं और पैसे आपके अकाउंट में भेज दिए जाते हैं। तो बहुत सारे लोग इसका यूज़ करते हैं। इसी बीच खबर ये निकल के आ रही है कि गूगल ने अपना एक वॉलेट भी लॉन्च कर दिया है। अब ये जो गूगल वॉलेट है ये क्या होगा? बेसिकली अगर देखा जाए तो वॉलेट का मतलब आप लोगों को ये समझ में आ रहा होगा कि जैसे कि पेटीएम का वॉलेट है, उसमें पैसे डाल लो और फिर पेमेंट करते रहो, बैंक अकाउंट से कोई मतलब नहीं होता है इसमें। और यूपीआई में क्या होता है कि बैंक अकाउंट चाहिए होता है। तो नाम से क्या लग रहा है? नाम से लग रहा है कि ये जो गूगल का वॉलेट होगा ये भी जो अदर वॉलेट वगैरह हैं उन्हीं की तरह इसमें भी आप पैसे डाल के जब तक पैसे उसमें हैं तब तक आप पेमेंट कर सकते हैं, फिर उसको रिफिल कर लीजिए। लेकिन नहीं, ये कंसेप्ट यहाँ पर काम नहीं कर रहा है। गूगल वॉलेट पूरी तरह से गूगल पे से बिल्कुल अलग है। तो आपको जो गूगल पे अगर यूज कर रहे हैं तो गूगल वॉलेट के बारे में भी जानना चाहिए। देखो फ्रेंड्स, भारत में आपको याद होगा कि एक डिजी लॉकर नाम से ऐप मौजूद है और इसमें आप अपने वो सारे डॉक्यूमेंट्स रख सकते हैं जो कि आधार से लिंक्ड होते हैं। अगर आधार नंबर का यूज करके आपने कहीं पर भी, जैसे कि आपका आधार कार्ड हो गया, डीएल हो गया, इंश्योरेंस वगैरह हो गया, सीबीएसई की मार्कशीट हो गई, टीटी की मार्कशीट हो गई, साथ ही साथ NTA UGC NET की मार्कशीट हो गई, तो ये सारी चीज़ें आप डाउनलोड कर सकते हैं। कहाँ से? डिजी लॉकर के थ्रू जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें राशन कार्ड वगैरह भी आप डाउनलोड कर पाते हैं। मतलब आधार से अगर लिंक है आपका डॉक्यूमेंट तो वो डाउनलोड हो जाता है आपके डिजी लॉकर में। लेकिन भारत में धीरे धीरे क्या हो रहा है कि अब चीज़ें जो हैं बहुत तेज़ी से डिजिटल हो रही हैं। तो एक अवसर है कंपनियों के लिए भी कि वो इस अवसर का लाभ उठाएं। तो इसी को देखते हुए गूगल पे ने अपना गूगल वॉलेट जो है इसे लॉन्च कर दिया है। अब ये जो गूगल पे है और गूगल वॉलेट है, ये दोनों कम्प्लीटली एक दूसरे से डिफरेंट हैं। कैसे? गूगल पे केवल पेमेंट के लिए है, इसमें आप अपना कोई भी डॉक्यूमेंट वगैरह स्टोर नहीं कर सकते हैं, मतलब बस पेमेंट भेज सकते हैं, पेमेंट ले सकते हैं, ठीक है।
और अगर बात करें गूगल वॉलेट के बारे में तो इसमें आप अपना जो डॉक्यूमेंट है उसको स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि किसी मूवी का टिकट हो गया और एयरलाइंस का टिकट हो गया, रेलवे का टिकट हो गया, ट्रिप ट्रांजिट हो गया, तो बहुत सारी चीज़ें आप इसमें स्टोर कर पाएंगे और ये बिल्कुल मान्य होंगी। तो मतलब ये कि अगर आप गूगल वॉलेट का इस्तेमाल करते हैं तो आप अपने डॉक्यूमेंट्स को इसमें सेव कर पाएंगे। तो आपके मोबाइल फ़ोन में दो ऐप रहेंगे, एक गूगल वॉलेट का जिसमें आप अपने सारे डॉक्यूमेंट्स सेव करके रखेंगे और ये बिल्कुल सेफ रहेगा। दूसरी बात है कि गूगल पे पेमेंट के लिए, तो गूगल वॉलेट और गूगल पे ये दोनों बिल्कुल कम्प्लीटली डिफरेंट हैं। गूगल वॉलेट जो है केवल आपके डॉक्यूमेंट्स के लिए है, उसको आप यहाँ पर सेव करके रख सकते हैं लाइक एज डिजी लॉकर, लेकिन इसमें आधार ज़रूरी नहीं है, जबकि डिजी लॉकर में आधार से आपको जो है लिंक करना इम्पॉर्टेंट होता है, ज़रूरी होता है। तो यहाँ पर आप अपने डॉक्यूमेंट्स को सेव कर सकते हैं, ठीक है। जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं, टिकट वगैरह जो कुछ भी हैं, जो कुछ भी आपको लगता है कि यहाँ पर आप रखना चाहेंगे तो उसको आप यहाँ पर रख सकते हैं। तो डॉक्यूमेंट्स के सेविंग के लिए गूगल वॉलेट बनाया गया है, इससे आप पेमेंट नहीं कर पाएंगे, इसमें पेमेंट का फीचर नहीं मिलेगा। पेमेंट करना है तो आपको कोई भी यूपीआई ऐप या फिर गूगल पे का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो उम्मीद करता हूँ कि अब आप समझ गए होंगे गूगल वॉलेट क्या है। हालांकि आपको फ्रेंड्स ये भी बता दें कि 2011 में गूगल वॉलेट जो था ये अस्तित्व में आया था। गूगल ने इसे 2011 में लॉन्च किया था, लेकिन भारत में अब जाके ये लॉन्च हुआ है, ठीक। Thank you so much, please do like and share.